यहाँ पे क्वेश्चन है ड्यूटी जी का, डू you think Motilal का जो स्मॉल कैप फंड है वो मिड कैप के जैसा बेहतरीन होगा? तो देखिए, मोतीलाल अभी एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस दिखा रही है, इसके कई सारे funds एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। अब ये एक तरीके से क्या होता है ना, ये किसी भी फंड हाउस के साथ होता है। अब आपने कभी एचडीएफसी को ऐसा करते हुए नहीं देखा होगा, <laughs> मैंने देखा है, और बहुत पुरानी बात भी नहीं है, लगभग डेढ़ साल दो साल पहले की बात है, एचडीएफसी के सारे फंड अचानक से उछाल मार लिए थे उन्होंने। तो एक फंड हाउस, देखो एक फंड हाउस को अगर एक लार्ज कैप स्टॉक मिल गया अच्छा, तो जितने अपने स्कीम्स है सब में उस स्टॉक को घुसाने की वो कोशिश करेगी, और सब एसबीआई से लेके क्वांट से लेके निपॉन से लेके एचडीएफसी से लेके मोतीलाल से लेके सब ऐसी कोशिश करते हैं। एक अगर अच्छा स्टॉक मिल गया तो उसको अपने सारे स्कीम में घुसाने की कोशिश करते हैं। क्लियर है? तो इसलिए एक ही स्कीम के अलग-अलग, आप एक ही एएमसी के अलग-अलग स्कीम का पोर्टफोलियो ओवरलैप देखोगे तो ज्यादा होता है। तो इसलिए एक अगर चल जाता है ना स्टॉक, तो ज्यादातर स्कीम चल जाते हैं उस mutual fund कंपनी के। तो ऐसे में किसी भी टाइम पीरियड में ग्रुप ऑफ स्टॉक अगर किसी मतलब, मतलब किसी एएमसी का सेलेक्ट हुआ पाँच दस स्टॉक बहुत बढ़िया कर गया तो एएमसी स्काई रॉकेट हो जाती है। एक दो किया तो परफॉर्मेंस थोड़ा सा इंप्रूव होता है, और ऐसे ही एक दो खराब कर गया तो थोड़ा परफॉर्मेंस डाउन होता है, और पाँच दस खराब कर गया तो बहुत डाउन हो जाता है। तो इसलिए ऐसा मत सोचो कि एएमसी जो अभी अच्छा कर रही है वो लगातार अच्छा करती रहेगी, या पीछे जो खराब कर रही है वो आगे अच्छा नहीं करेगी। ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे होके सिनेरियो चलता रहता है। आपको बस स्कीम के साथ बैठना होता है, वो लहर में ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके चलेगी, आपको बस बैठे रहना होगा पेशेंस के साथ, जो नहीं कर पाते इन्वेस्टर। तो कौन अच्छा करेगा कौन खराब करेगा इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। और जहाँ तक रहा मोतीलाल की, तो मुझे बहुत ज्यादा उम्मीद है कि थोड़ा सा टाइम एक डेढ़ साल में इसके भी आपको रिटर्न्स एवरेज होते हुए दिखने लगेंगे, और फिर कोई और एएमसी है जो कि पीक आउट करेगी, तो वो वैसा ही होता रहता है। इसको लेके आपको परेशान और हमेशा आपको best performing mutual fund company या स्कीम खोजने की जरूरत नहीं है। पिछले दस सालों से जो अच्छा करता आ रहा है बस उसके साथ टिक जाओ और बने रहो। मोतीलाल के मिड कैप में अभी लोगों ने इन्वेस्ट किया है क्योंकि तगड़ा रिटर्न दिख रहा है, एक साल बाद अगर खराब परफॉर्मेंस हो जाएगी तो उसको लेकर लोग परेशान होने लगेंगे, कोई रुकने को तैयार नहीं होगा। तो अगर आप मोतीलाल का ही मिड कैप लेते हो लेकिन अगर रुके रहते हो अगले दस साल पंद्रह साल बीस साल तक, तो बहुत तगड़ा पैसा अगर फ्यूचर में एक साल बाद उसका रिटर्न खराब भी होता है फिर दो साल बाद उठेगा, बना के दे देगा। तो परेशान बस नहीं होना है। H D F C mid cap का एयूएम बहुत हाई है, क्या हाई एयूएम से रिटर्न खराब हो सकते हैं? कलेक्टिव सोल का क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा कलेक्टिव नहीं है, क्वेश्चन बहुत लोग पूछते हैं और ये क्वेश्चन एक मिथ है कि हाई एयूएम से रिटर्न पे असर होता है। हाई एयूएम से रिटर्न पे सिर्फ एक ही कैटेगरी के अंदर असर होता है, वो है फोकस्ड फंड की कैटेगरी, क्योंकि वहां पे number of stocks only थर्टी रखने रहते हैं, इसलिए दिक्कत होती है। नहीं तो लार्ज कैप में भी देखो तो सौ स्टॉक होता है, मिड कैप में भी डेढ़ सौ होता है, लार्ज मिड में ढाई सौ होता है, स्मॉल कैप में तो बहुत ही ज्यादा नंबर ऑफ स्टॉक्स है, मल्टी कैप फ्लेक्सी कैप की बात ही छोड़ दो। तो ये सब जो कैटेगरी है यहाँ पे नंबर ऑफ चॉइसेस बहुत ज्यादा है और समय के साथ एयूएम बढ़ रहा है mutual fund का, तो समय के साथ स्टॉक्स का मार्केट कैपिटलाइजेशन भी बढ़ रहा है। आज से पांच साल पहले जो एक स्मॉल कैप फंड का एवरेज एयूएम हुआ करता था या जो हायर लिमिट थी स्मॉल कैप फंड के एयूएम की, वो पांच साल में बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। अगर पांच हजार करोड़ थी तो पांच साल में आज बीस तीस हजार करोड़ पहुंच चुकी है। तो इसलिए उसको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो आपको एयूएम को लेके चाहे पराग पारिख की बात करो, चाहे निपॉन की बात करो, चाहे एचडीएफसी के कई funds की बात करो, एसबीआई के कई funds की बात करो, इन सबने प्रूव किया है कि हायर एयूएम जो इशू है वो नहीं है। हायर एयूएम इशू होगी तो वहां पे सबसे पहला आपको तो investment पे mutual fund कंपनी रोक लगाने लगेगी, एसआईपी बंद करेगी, लमसम बंद करेगी। ऐसा मिड कैप में बहुत ही इक्का दुक्का में देखने को मिलता है, लार्ज फ्लेक्सी मल्टी में देखता ही नहीं है, स्मॉल कैप में ज्यादातर देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि सेबी के कारण दिक्कत हो रही है, सेबी बार बार फोर्स कर करके ये सब करवा देती है। नहीं तो investment अपॉर्चुनिटी भरपूर इंडियन मार्केट्स में फंड मैनेजर्स को मिल रही है और पैसा भी डाल रहे हैं। तो इसलिए अपॉर्चुनिटी की क्योंकि इंडिया में कमी नहीं है, इसलिए हायर एयूएम प्रॉब्लम नहीं है। जो अपॉर्चुनिटी की कमी होने लगेगी तब हायर एयूएम प्रॉब्लम जरूर हो।